एक तरफ शरीर में दोस्तों खून चल रहा था और दूसरे तरफ मुंह से खून की उल्टी हो रही थी। दोस्तों समस्तीपुर जिला के रोसड़ा अनुमंडल के विभूतिपुर प्रखंड के इस वीडियो को देखिए और वीडियो में देखिए कि एक व्यक्ति है जिसे police बचाने का कोशिश कर रही है और दर्जनों लोगों की भीड़ है जो इस व्यक्ति के साथ मारपीट करना चाह रही है। दोस्तों ये जो व्यक्ति है इसका नाम doctor विवेक कुमार और दोस्तों ये विभूतिपुर में विभूतिपुर अस्पताल और विभूतिपुर थाना कैंपस के समीप लोगों का आरोप है कि ये एक फर्जी हॉस्पिटल चलाता है और हॉस्पिटल का नाम है न्यू कुमार जी हेल्थ केयर। और दोस्तों इस doctor का नाम है विवेक कुमार और लोगों का कहना है कि इस doctor के पास न तो कोई डिग्री है, न कोई न कोई लाइसेंस है और फर्जी तरीके से ये हॉस्पिटल चलाता है। और इसके हॉस्पिटल में दोस्तों गलत इलाज के कारण एक अट्ठाईस वर्षीय महिला की मौत हो गई। और मौत इसे नहीं कहिए दोस्तों, इसको hatya कहिए, क्योंकि दोस्तों पूरे समस्तीपुर जिला में सरकारी तंत्र और स्वास्थ्य विभाग के मिली भगत से ऐसे कई doctor हैं जो लोगों की जान से खिलवाड़ करते हैं, कमीशन देकर के फर्जी हॉस्पिटल खोल लेते हैं और गलत इलाज करके लोगों को मार देते हैं। और दोस्तों दलालों के जरिए लोगों को फंसाया जाता है, इलाज के नाम पे भर्ती करवाया जाता है और गलत सुइया दवाई देकर के लोगों को लोगों का जान ले लिया जाता है। दोस्तों एक अट्ठाईस वर्ष की महिला बुखार का इलाज करवाने के लिए बस विभूतिपुर सरकारी अस्पताल और विभूतिपुर थाना कैंपस के समीप स्थित new Kumar ji health care hospital में जाती है। और परिजनों का आरोप है दोस्तों कि बुखार के इलाज के लिए गई थी, लेकिन वहां का doctor बताता है कि महिला के शरीर में खून की कमी है। फिर महिला से सत्ताईस हजार रुपया का आरोप है कि ऐंठ लिया गया और सत्ताईस हजार में कहां से कौन खून मंगाया गया पता नहीं। परिवार के लोग बोल रहे हैं कि एक तरफ शरीर में खून चढ़ाया जा रहा था और दूसरे तरफ मुंह से खून की उल्टी कर रही थी। क्या देखे थे आप वहां पर?
हम यही देखे जो खून चल रहा है, इधर से चल रहा है, मुंह होके निकल रहा है,
मतलब पेशेंट पड़ा हुआ था, हाथ में खून चढ़ रहा और मुंह से खून निकल रहा।
निकल रहा है।
doctor को बोले थे आप?
हाँ, हम बोले थे जो आ, ऐसा खून निकल रहा है तो आपको छोड़ देना चाहिए ना, जो आपको इलाज नहीं करने आता है तो।
क्या क्या बोले आप doctor को? हाँ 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 हाँ
आप तो लगते हैं गोबर फेंकने वाले हैं, घास काटने वाले हैं, आप तो इसमें कोई लगता ही नहीं है, कोई सब सिविल में है, सब सिविल में है, कोई है ही नहीं doctor में, कोई doctor के लुक में नहीं।
हाँ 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 कोई doctor के लुक में नहीं था। आपको जो इलाज कर रहा था उसका क्या नाम था?
विवेक कुमार।
विवेक कुमार नाम था।
हाँ, विवेक कुमार।
अच्छा, उसको बोली तो क्या बोला कि खून के बारे में?
वो खून के बारे में बोला जो वो मरा हुआ खून निकल रहा है।
मरा हुआ खून निकल रहा।
हाँ, तो हम बोला जो मरा हुआ खून तो काला रहता है, ये तो ताज़ा खून है, ये तो ताज़ा खून निकल रहा है।
हाँ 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 कपड़ा उपड़ा पूरा गीला हो गया था।
पूरा चुन्नी गिल्ला तर में बेड जो सादा रंग के जाजी में एक ले गया था वो भी कलर कलर हो गया, सब रेड रेड हो गया।
हाँ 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 हाँ। और दोस्तों सोचिए कि एक महिला जिसको बुखार लगा रहता है और इलाज करवाने के लिए वो new Kumar ji health care hospital में जाती है और इलाज के ना बाद बोला जाता है कि शरीर में खून का कमी है, सत्ताईस हजार रुपया ऐठा जाता है और ऐठने के बाद खून चढ़ाया जाता है। अब सोचिए खून चढ़ने से क्या होता है, शरीर में खून जाता है, लेकिन किस तरह से doctor विवेक कुमार अब doctor बोलने से दोस्तों doctor बोलना भी अब खराब लग रहा है, क्योंकि दोस्तों बता रहे हैं कि उसके पास डॉक्टरी का कोई डिग्री नहीं था, फर्जी डिग्री और फर्जी चीज लिख करके और फर्जी बोर्ड लगा करके वो हॉस्पिटल चला रहा था। और दोस्तों मोबाइल स्क्रीन पर देखिए कि एक महिला बिलख बिलख कर रो रही, और इसीलिए रो रही है दोस्तों क्योंकि इस महिला के परिजन को इसी doctor ने इसी हॉस्पिटल में hatya कर दिया, जान से मार दिया। आप ही रो रही हैं।
जी।
जिस mahila ki maut हुई कौन थी आपकी?
जेठानी।
जेठानी थी। क्या नाम था उनका?
ममता सैनी।
कौन बीमारी हो गया था उनको?
उनको बुखार लगा था, गए थे हॉस्पिटल इलाज कराने के लिए, तो doctor ने बोला क्या इसको मतलब ब्लड की कमी है, तो बोला पैसा जमा कीजिए बीस हज़ार और दो यूनिट मतलब खून चढ़ाना है। खून चढ़ाते चढ़ाते सुबह में उनको मौत हो गई।
अच्छा, गई थी कब? शाम में गई थी इलाज करवाने?
जी, शाम को गई थी।
शाम को गई थी और सुबह में मर गया।
हाँ, सुबह को।
doctor क्या बोला कि ब्लड लगेगा?
हाँ जी, ब्लड लगे।
कौन बीमारी था उनको?
कुछ नहीं, खाली सिर्फ बुखार था।
बुखार का इलाज करवाने गई थी, doctor लग बोला कि ब्लड चढ़ेगा, अब ब्लड चढ़ते चढ़ते मर गया।
जी। हाँ, doctor. जी,
आपको कब पता चला कि उनकी मौत हो गई है?
सुबह छः बजे।
वहां पे गए तो क्या देखे आप?
वहाँ पर देखो उनको मौत हुआ था, लाश उस पड़ल था, बहुत आदमी मतलब देखें तोड़ पाती मतलब बहुत आदमी जमे।
फिर आप रोने लगी थी वहां पे?
जी हाँ, हमको समझ में नहीं आया, मतलब हमको विश्वास नहीं हुआ कि मतलब वो डेथ कर गई है।
आए? हम्म
हाँ, इसी वजह देखते देखते मतलब हमको रहा नहीं, इसी वजह से खूब रोना हो गया।
और सोचिए दोस्तों कि किसी व्यक्ति को बुखार लगे और वो किसी हॉस्पिटल में जाए, और दोस्तों सोचने वाली बात यह है कि हॉस्पिटल किसी गांव के देहात के किसी इंटीरियर जगह पे नहीं चल रहा था दोस्तों, हॉस्पिटल चल रहा है वहां पे जहां पे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, सरकारी अस्पताल है। हॉस्पिटल चल रहा है वहां पे जहां पे विभूतिपुर थाना है, और उस जगह पे बड़ा सा बैनर लगा करके, बड़ा सा बोर्ड लगा करके और खुलेआम हॉस्पिटल चलाया जा रहा है। उसमें कोई महिला जाती है बुखार के नाम पे और बुखार के नाम पे उससे बीस हजार रुपया का डिमांड किया जाता है और ऐसा खून चढ़ाया जाता है, अब पता नहीं कैसा खून चढ़ाया जाता है कि खून चढ़ाते चढ़ाते महिला मर जाती। सोचिए दोस्तों कि ये सुनकर के भी अजूबा होता है कि बुखार में खून चढ़ाना और खून चढ़ाते चढ़ाते महिला का मर जाना। ऐसा क्या हो गया कि खून चढ़ाते चढ़ाते मर गई? क्या हुआ था?
हम लोग को पता नहीं था। वो ऑटो एक भाभी बगल की थी, वो गई थी उसके साथ जो खून चढ़ाने के लिए जा रहे हैं हम लोग, ठीक है। और हम लोग का फैमिली में किसी आदमी को पता नहीं था कि जो हम ब्लड चढ़ाने के लिए जा रहे हैं, ठीक है। भाभी को पता था कि ब्लड चढ़ाने के लिए जा रही थी। रात में गई और रात में जैसे वहाँ गई तो वहाँ ब्लड चढ़ रात में रुपया जमा करके ब्लड चढ़ाया doctor ने। doctor ब्लड चढ़ाते चढ़ाते रात को सुबह को फिर भाभी कॉल करती है कि अचानक इनका तबीयत ख़राब हो गया, जल्दी से आप हॉस्पिटल पहुँचिए।
कौन हॉस्पिटल था?
New Kumar health care.
कौन चलाता है उसको?
Doctor Vivek Kumar चलाता है अभी।
doctor Vivek Kumar चलाता है। अच्छा, फिर
उसके बाद जब हम यहाँ से पहुँचे, जब भाभी कॉल की तो ऐसे ऐसे भाभी का तबीयत बेचैनी काफ़ी है, तो आप जल्दी से जल्दी आप हॉस्पिटल आइए। तो हम सुबह में मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग में गए साढ़े पाँच के आसपास, तो वहाँ पे देखे कि बेचैनी काफ़ी है भाभी को। तो हम doctor से बोले कि आपसे अगर नहीं हो रहा तो आप रेफ़र कर दीजिए, नहीं तो भाई नहीं तो ये डेथ हो जाएंगे। तो doctor ने बोला नहीं रुकिए, हम ठीक कर देंगे, आपको यहीं ठीक कर देंगे।
कौन doctor बोला?
doctor विवेक कुमार।
अच्छा।
जैसे ही वो बोलता रहा कि ठीक कर देंगे ठीक कर देंगे, इसी पाँच से सात मिनट के अंदर उनकी मौत हो जाती है।
अच्छा।
और जैसे ही मौत हो गई तो doctor वहाँ से भागना शुरू किया। फिर हम वहाँ पे बोले आपको नहीं जाना है। फिर उसके बाद doctor को हम रूम में बंद कर दिए। इस फिर उसके बाद हम हंगामा करने लगे।
अच्छा, आप लोग हंगामा करने लगे। अच्छा
फिर पब्लिक वहाँ पे काफ़ी जम जुट गई।
अच्छा
फिर हम घर पे फ़ोन किए, घर पे भी बहुत सारे आदमी गए।
अच्छा
फिर इसके बाद वहाँ पे कई बार प्रशासन को कॉल किया गया, कोई भी को रिस्पॉन्स नहीं दिया।
अच्छा,
फिर पर्सनल नंबर पे भी उनको कॉल किया गया, आनंद कश्यप सर को कॉल किए, बड़ा बाबू को, फिर वो भी नहीं उठाए।
किसको फोन किए थे? अच्छा अच्छा अच्छा
जो थाना का पर्स जो नंबर होता है उस पर भी कॉल किया गया, वो भी नहीं उठाए। ना है
अच्छा, जहाँ पे हॉस्पिटल है वहाँ से थाना की दूरी कितनी है?
सौ मीटर की दूरी पे है, सौ सौ मीटर की,
सौ मीटर की दूरी पर है। और यहाँ वहाँ पे हंगामा होता रहा लेकिन थाना प्रभारी नहीं पहुंचे।
वहाँ पे नहीं आया।
जो महिला मरी कौन थी आपकी?
बहू।
आपकी बहू थी।
हम्म
क्या हो गया ऐसा कि बहू की जवानी में मौत हो गई हॉस्पिटल में?
उसको कुछ नहीं हुआ था, थोड़ा तबीयत खराब हुआ था।
अच्छा अच्छा,
तो वो फिर doctor यहाँ गया था चेकअप करवाने, तो doctor बोला जो आपका पास में विवेक doctor, तो उसको बोला जो आपका शरीर में खून नहीं है।
कौन doctor? अच्छा अच्छा,
तो वो बोला तो कैसे होगा, तो ठीक है आप कल आ जाइए, हम ब्लड चढ़ा देंगे।
हम्म हम्म
तो वो फिर दो दिन बाद करके गई, तेरह तारीख के तेरह तारीख के गई थी चेक करवाने।
हम्म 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 हम्म
फिर उस दिन दो दिन नहीं गई, वो चौदह के गई, चौदह के गई तो चौदह के यही बेला में गई थी, छः ही बजे गई थी वो।
बगल से मत बोलिए। हाँ। हम्म हम्म हम्म
वहाँ एडमिट ले लिया, वो फ़ोन करके बुलाता था भी, उसको दो बार फ़ोन किया जे ममता जी आप आए नहीं आए नहीं।
हम्म हम्म
वो बोला जो पैसा का इंतजाम कर लेंगे तभी तो फ़ोन करता था।
अच्छा, हॉस्पिटल से फोन करके बुलाया जाता था। अच्छा अच्छा अच्छा,
दो बार फ़ोन आया था, तब वो गई, उसको लेके साथी के लेके गई, तो वो पैसा पेड कर दिया सात हज़ार रुपया उसको पहले, मरने से पहले।
हम्म हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा,
और वो पेड होने के बाद में वो खून जब लाया तो बीस हज़ार रुपया उसको दिया गया हॉस्पिटल वाले।
हाँ, अच्छा, हॉस्पिटल वाले को। कौन doctor का क्या नाम था जो पैसा लिया था?
बेबी
विवेक। हॉस्पिटल का क्या नाम था?
कुंवर कुंवर जी हेल्थ कैंप।
अच्छा अच्छा, हाँ, फिर क्या हुआ?
हम्म तो उसके बाद में तो रात भर खून चढ़ा, ढका हुआ था खून, वो सबके मोबाइल पर भी भेजा, ढका हुआ था।
अच्छा, हाँ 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 हाँ
हम लोग सोचे जो ढक के तो खून नहीं चढ़ता है, फिर भी वो चढ़ा रहा था।
हम्म हम्म ए बंद हो गया फ्लैश। हाँ हम्म
तो चढ़ते चढ़ते उसको बेचैनी आ गया।
हम्म हम्म इधर से दो।
वो बोला doctor भैया थोड़ा हमको बाहर ले चलिए, हम हवा खाएंगे तो हमको कुछ तसल्ली आएगा।
हाँ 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 हम्म हम्म हाँ हाँ
वो बोला नहीं नहीं हम भाप दे रहे हैं, आपको बेचैनी नहीं आएगा।
हाँ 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 हाँ
फिर भी उसको यहाँ पर उसको अटका हुआ था दम, उसको सांस अटका हुआ था।
हाँ हाँ हाँ
जब अटका हुआ था उसको पंप मारते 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 उसको गैस भर दिया पेट में, पेट में गैस भर दिया, उसको पेट फूल गया।
हम्म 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 हम्म
जो लोग देखता था वो बोलता था ये प्रेग्नेंट है क्या, प्रेग्नेंट है क्या। हम लोग बोले नहीं भाई, वो तो अच्छी खासी थी और वो हॉस्पिटल आई है, खून चढ़ा रहे है, और खून चढ़ाते चढ़ाते वो एक्सपायर हो गया।
अच्छा, हाँ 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 हम्म हम्म हम्म।
छः बजे।
खून चढ़ाते चढ़ाते एक्सपायर कर गई अट्ठाईस साल की महिला। निकल रहा था।
हाँ, तो उसको इधर खून चल रहा था और इधर मुंह होके ब्लड फेंक रहा था।
हम्म
तो हम लोग बोले जो जब ब्लड फेंक रहा था तो आप क्यों नहीं बंद कर दिए, रोके क्यों नहीं, चढ़ाते रह गए।
हाँ,
उसको सारा दिन वो ब्लड चलते रह गया,
इधर खून शरीर में जा रहा था और मुंह से खून निकल रहा था, मुंह से खून निकल रहा था।
निकल रहा था, निकल रहा विवेक।
और कौन doctor इलाज कर रहा था?